वैसे तो हरियाना में भारती अंता पाटी पिछले 10 साल से सत्ता पर काबिज है इसलिए इस बार के विधान सबा चुनाव में सभी चुनावी विशलेशक हरियाना में भाजपा के खिलाब सत्ता विरोधिर रुजान के बैश्वानी कर रहे थे लेकिन जो कॉंग्रेस से जो खबरे आ रही है वो देख के लग रहा है कि मामला पलट रहा है चुनावी विशलेशकों का मानना था कि भादेंता पाटी के लिए दुबारा हरियाना में भाजपा के सत्ता में लोटना भ्यद मुश्किल है लेकिन भाजपाई भी क्या करें जब कॉंग्रेस करनेता उसे प्लेट में परोस कर सत्ता देने के लिए बेचान हो रहे हैं तो भाजपा मना भी कैसे कर सकती है नमस्कार उदेडिया वस्वागत आपका मैं हूँ अनुश्रमान आनल जहां भी चार कॉंग्रेसे मिल जाते हैं वहां उनमें घमासान जरूर मज जाता है हरियाना में भी कुछ ऐसा ही दृष्ष्य दिखाई दे रहा है हरियाना में विदानसवा चुनाव के लिए चार अक्टूबर को मद्दान होने वाला है लेकिन इससे पहले कॉंग्रेस की अंधरूनी कलह एक बार फिर से सामने आ गई है हुआ यूँ कि जैसे ही हरियाना में विदानसवा चुनाव के लिए चार अक्टिव हो गई लेकिन जैसे जैसे राज्ज में चुनावी सरगर्मिया तेज होने लगी वैसे वैसे शैल्जा हाशिय पर खिशक्ति चले गई और अब हालत ये है कि उन्होंने इस चुनाव से पूरी तरह दूरी बना ली है शैल्जा ना तो कॉंग्रेस से गोश्टापस जारी करते समय दिखाई दी और नहीं वो अब चुनाव परशार कर रहे है उनकी नाराजगी की वज़ा है हरी राणा के दिगज कॉंग्रेसी और पूरो मुख्यमंतुर है वो पिंदर सिंग हुड़ा क्योंकि टिकट बट्वारेस लेकर अब तक जो घटना करम हुए है उन सब में कॉंग्रेस आला कमान ने हुड़ा को तवजदी है सेल्जा न तो अपने समर्थकों को टिकट दर्वा पाई और नाहीं उन्हें कोई प्रचार के लिए बुला रहा है यही नहीं हुड़ा गुट के समर्थकों ने सेल्जा पर कई बार अपतिने टिपणियां भेकी हैं जिससे वो बेहद आहत है सेल्जा की इस नारागी एक हम्याजा कॉंग्रेस को भुगतना पर सकता है क्योंकि कुमारी सेल्जा हरियाना में कॉंग्रेस का एक बड़ा दलिच चेहरा है हरियाना की 21 ऐसी विज़ान सवसीटें हैं जहां पर कुमारी सेल्जा के प्रवाव है लेकिन कॉंग्रेस समर्थों के टिपणियों के बाद उन्होंने चुनावी कैम्पेंज से दूरी बना ली है उन्होंने इस मुद्दे पर कोई भी टिपणिया बयान भी नहीं दिया है सेल्जा की एक खामोशी जो है वो कॉंग्रेस चिंता बढ़ा रही है नारनौंद में कॉंग्रेस मिद्वार जस्सी पेटवार के नमार्खुम कारक्रम में एक समर्थक ने कॉंवारी सेल्जा पर जदेगर टिपणिंग की थी इस बामले में तुल पकला और जगा जगा विरोध भी हुआ है बताया जा रहा है कि सेल्जा इस बाल से बहुत नहराज चल रही है लेकिन कॉंग्रेस पाटी ने आरुपी एकलाफ को विशेश करवाई भी नहीं की है उधर हरियाना में कॉंग्रेस का जो टिकट बटवा रहा हुआ है उसमें भी कुंवारी सेल्जा की राय नहीं ली गई कॉंग्रेस हाइकमान ने हुड़ा समर्थकों के तवज्जो देते हुए नबे में से 72 सीटों पर हुड़ा के समर्थकों को टिकट दिया है जबकि सेल्जा ने अपने समर्थकों के लिए 35 सीटे मांगी थी लेकिन उनके स्रफ 10 सबास्पों को टिकेट दिया गया है। हरियना कंग्रस में दो गुट है। एक गुट वह विंदर सिंग हुड्डा का है और दूसरा दूसरी गुट का नाम था SRK SRK में जो S है वो सहलिया का है R जो है वो रनदीब सुरुजवाला है और के यानि किरेंट चौधरी लेकिन किरेंट चौधरी अब भाजपा में शामिल हो चुकी है, इसके बाद इस गुट में सिर्फ और रजिप सुर्जेवाला और यह दोनों गुट है यानि हुड़्डा और एसार के गुट इन दोनों के बीच चुनावी कैम्पेऎं में पोस समुदाय भी 21 प्रिस्दी अबादी के साथ दूसरे नंबर पर है हरियाना में जीत हासिल करने के लिए कॉंग्रेस जो थी वो जाट और दलतों का जिताव एड़ान बना चाहती है लेकिन हुड्डा के नाम पर जाट समुदाय के कुछ वोट तो कॉंग्रेस को मिल सकते हैं ले पर भाजपा 30 फ्रिष्दी OBC, 8 फ्रिष्दी ब्रामण, 5 फ्रिष्दी वैश, 8 फ्रिष्दी पंजाबी और 37 फ्रिष्दी राजपूत वोटों के लावा दलित वोटरों पर ही परोसा कर रही है वो दलित वोटर जो कॉंग्रेस से नराज ओकर भाजपा खेम में आजकते है पिछले 10 सालों से हरियाना वर्षाशन करने वाली भाजपा पर सत्ता विरोधी वोटर वोटरों के खत्रा मंड़ा रहा था लेकिन कॉंग्रेसी नरताओं के बीच इस तेजवेगमासान ने उसे फिर से संजीनी प्रान कर दी है देखते हैं हरियाना में चलावी हूट किस जय भारत